Modified Compartmental Models इस माड्यूल में मारा फोकस होगा कि जो कमपार्टमेंटल मॉड्लिंग का एप्रोच जिस स्टाइल से, जिस एंगल से, जिस डाइमेंशन से हमने प्रीवेस माड्यूल में देखा आम तोर पे, रियल लाइफ में, कमपार्टमेंटल मॉड्लिंग इग्जैक्टल इस तरह की नहीं होगी क्यूंके कुछ फेक्टर्स ऐसे होंगे के, चेंज होते रहेंगे या कुछ फेक्टर्स जो होंगे वो कुछ एक्स्टर भी, अडिशनल भी हमारे सामने मॉड्लिंग में आएंगे तो यह ज़रूरी होगा कि जो कमपार्टमेंटल मॉड्लिंग का प्रोसीजा, स्टाइल और दामेंशन हमने प्रीवेस माड्यूल में देखे उनको माडिफाइ करना पड़ेगा तो यह हमने प्रीवेस माड्यूल में देखा और स्टी किया जो कमपार्टमेंटल मॉड्लिंग को और जो टेखनीक्स हमने इलाइट किये अच्छली इन रिल्वर्ड प्रोब्लम्स में तोस सिंपल टेखनीक्स विल नॉट बेगए तो फुली अगर जहां पे सलूट की कंसिंट्रेशन जो है या जो ट्रांसफर रेट है वो वेरी कर रहा हो हमने उस पे अज़ंशन लिया वाताले कि नाम तोर पे नेच्छल सिस्टम्स के अंदर इस तरह नहीं होता तो अगर हम ट्रांसफर रेट को भी केटर करना चाहते हैं तो फिर हमने अपनी प्रीविस मॉडल्स को माड़िफाई करना होगा with respect to the changing scenarios so that's why for example the concentration of a solute in a single compartment is not usually constant वो इसी एक में different हो सकता है दूसरी में different हो सकता है so that's why आम तर पिये जो concentration इसकी होगी वो परामेटर नी कंसिडर होगी और उसके से वरियबल लिया जाएगा so we have to modify the previous approach which was used by us in the previous modules तो इसके लिया modified कोई model बनाना पड़ेगा model की modification करनी पड़ेगा और आम तर पे जो previous भी models available है तो researchers जो है वो previous models में modifications भी propose करते हैं और उसमें जो changing variables है या नेग variables अगर वो introduce करा रहे तो उस हिसाब से उन existing models को भी modify किया जा सकता है इस जाद बतर बनाना नी है इस जाद 영상 करना अशको जादर बेहतर बनाना इस जादर बनाना इस जादर बनाना या जादर इस जादर बूझ Nerd पूँ हैन एटन जा इस देじ मि Aberta Sleeping Compartment Analysis llescolor किमिग झाव 먼저 पा के लिए फिर हमने अपनी मॉडल को accordingly modify करना पड़ेगा is the model becomes more and more complex means के इतनी हम उसमें modifications करते रहेंगे तो हमारा model जो होगा वो और ज्यादा और ज्यादा complex होता जाएगा तो इस scenario में फिर analytical solution जो है this is not feasible so अगर analytical solution feasible नहीं है तो फिर हमने क्या करना चाहिए तो यह बात हमने जरूर जहन में रखनी चाहिए कि दो the analytical solution is not feasible but उसकी simulation है वो still हमें कोई अच्छा guess दे सकता है simulation जो है वो still हमें अच्छा guess दे सकता है अच्छी prediction या approximation हमें दे सकता है कुछ models को further discuss करते है के पहले कुछ models आया पिर बाद में उसकी modification भी प्रपोस हो या उनके बेस पे उनको देखके कुछ नहीं models बनाय गए जिसमें कुछ modifications प्रपोस है for example one of the earliest modeling attempt attempt that was aimed at analyzing smallpox morbidity and mortality एक model था this is a very old model और यह पहले अटम्ट था to model the morbidity and mortality rate due to smallpox and and this data backs to 1766 though more than hundreds and about more than 150 years back a model bana and this model was being proposed by our Dutch mathematician Daniel Bernoulli or in only statistical statistical angle say they try to analyze to analyze and demonstrate the efficacy of vaccination on that specific disease of the small smallpox morbidity and mortality इन्होंने basically यह किया कि smallpox जो है उसकी vaccination बहुत पहले सी कराई जा रही है तो vaccination का smallpox की जो morbidity or mortality है vaccination का उसकी ओपर क्या effect पड़ सकता है उसको उनने mathematically model किया so this model is not very much complex model a simple model है क्यूंके बहुत पहले का पुर्पूस किया गया है कुछ limitations भी है इसके अंदर बर still it's good for reference purposes इसके बाद एक और infectious diseases का एक model example हमारे सामने मुझूद है बडा जबर्दस ताइप का एक model है इस model was proposed by hammer and super and this model was being proposed for a measle disease in 1906 इन इन मेडल disease की spreading को is a specific population में उसकी spreading rate को क्याटर करनी के लिए एक model पेश किया again not a very new one but a very good model जो still good performing है और इस model के अंदर they also try to cope and cater different compartments तो compartmental वाला जो हमारा concept है ये उनने 1906 में इस पीपल्स देवर know about these compartmental approach और इनने अपने मॉडल के अंदर जो चीजे जो components इनने मॉडल किये ते इस पेशली वर देवर फोकॉस्ट आ इस असब्सक्तिबिलिटी के कितने population के अंदर कुछ लोग जाहिरी बात है पॉपलेशन के अंदर कुछ लोग susceptible होंगे कुछ लोग infected होंगे और कुछ लोग ऐसी होंगे कि उनको disease हुआ होगा बड़ they get recovered तो इन तीनों को उनने cater किया susceptibles को भी recovered को भी और infected persons को भी of the population और पिर इसी reference से इनने disease spreading को model किया और इनने ये भी किया कि they also included in their model the birth rate the infection rate or susceptibility rate और जो spreading rate है उनको भी इनने cater किया तो again ये जो models है they are still being in use by different researchers और इनको पढ़ाया भी जाता है for example purposes for reference purposes और इसको देखके modeling के field में या modifications अगर हम propose करना चाहिए इन models के अंदर तो उनके limitations का हम evaluation करेंगे क्या क्या limitation है और recording लिह हम उसके अंदर further modification भी propose कर सकते हैं तो इस module से हमारा मतलब था कि modified compartmental modeling कैसी की जाती है और कैसे उसके अंदर कोई गुणजाईश निकाली जा सकती है या कैसे changing scenario में अपने models को accordingly modify किया जा सकता है